So hey guys, welcome to exam news, welcome to मेरे प्यारे class 10 and 12th students. Guys, CBSE ने फिर से जो 2023 में बच्चे एग्जाम देने वाले हैं ना, उनको फिर से एक बड़ा झटका दे दिया है। झटके की बात तो हम बाद में करेंगे, बट पहले ये समझ लो कि इस बार बिल्कुल भी सीबीएसई के एग्जाम को हल्के में मत लेना। तुम्हें पता है न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, बहुत कुछ चेंजेस हुए हैं। जैसे पिछले साल वाले बच्चों ने बोला था कि टर्म 1 एंड टर्म 2 का एक्सपेरिमेंटल बैच था, ठीक वैसे ही न्यू एजुकेशन पॉलिसी के कुछ पॉलिसीज को अप्लाई करने के बाद ये वाला जो हमारा बैच है ये एग्जैक्टली तुम्हारा फर्स्ट बैच होने वाला है, जिसमें तुम बहुत सारी नई चीजें देखोगे। तो जो मेजर अपडेट है वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो पहली मेजर अपडेट क्या है कि जो भी तुम्हारे प्रैक्टिकल एग्जाम्स होते थे, जो कि फर्स्ट ऑफ जनवरी से स्टार्ट हैं, एंड जो बच्चे बहुत ज्यादा विंटर जोन में रहते हैं उनका तो नवंबर में ही स्टार्ट है। तो उनके लिए देखो सीबीएसई ने क्या किया है कि सीबीएसई एग्जाम 2023 प्रायोगिक परीक्षाएं, मतलब जो तुम्हारे प्रैक्टिकल एग्जाम्स हैं उनके पहले लैब की जांच होगी। मतलब तुम्हारे स्कूल में जो प्रैक्टिकल लैब्स हैं, जो सीबीएसई एफिलिएटेड स्कूल हैं, उसमें जो प्रैक्टिकल लैब है सीबीएसई खुद कुछ कैंडिडेट्स को भेजेगी, कुछ एम्प्लॉयज को भेजेगी, कुछ टीचर्स को हो सकता है भेजे, जो एग्जैक्टली एक्सटर्नल एग्जामिनर की तरह आएंगे तुम्हारे स्कूल में और प्रैक्टिकल लेंगे। जैसा कि मैंने पहले ही बता दिया था कि तुम्हारा जो इस बार प्रैक्टिकल होगा उसमें तुम्हारे इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों टीचर अवेलेबल होंगे। एक सीबीएसई की तरफ से अपॉइंट होंगे और एक स्कूल में जो टीचर होंगे वो तुम्हारे प्रिंसिपल अपॉइंट करेंगे। इवन वो अपॉइंट हो भी चुके हैं कि ये वाले टीचर इस क्लास का प्रैक्टिकल लेंगे। तो जो एक्सटर्नल टीचर्स आएंगे उनकी एक टीम आएगी सीबीएसई की तरफ से, जो तुम्हारे स्कूल के जो भी लैब होंगे उसकी पूरी जांच करेंगे कि सारे इक्विपमेंट्स है या नहीं है। अगर तुम ट्वेल्थ में हो या टेंथ में हो तो तुम्हारे क्लास में जो भी प्रैक्टिकल है उनसे रिलेटेड इक्विपमेंट्स है या नहीं है। यानी यहां पर तुम्हें समझने वाली सबसे बड़ी चीज ये है कि तुम्हारा जो प्रैक्टिकल होगा, जो वाइवा होगा, जो प्रैक्टिकल फाइल्स होगी, उसमें जो तुमने लिखा है ये भी बोला जा सकता है कि भाई वो इस इक्विपमेंट से वैल्यू निकाल कर दिखाओ। मतलब तुम्हारा प्रैक्टिकल एग्जाम अब और ज्यादा टफ होने वाला है। मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं पहले ही तुम लोगों को सजेस्ट कर रहा हूं कि जो भी तुम्हारे इंटरनल असेसमेंट हो रहे हैं, क्लास में जो प्रैक्टिकल फाइल बन रही है, जो लैब मैनुअल बना रहे हो, जो भी प्रैक्टिकल्स कराए जा रहे हैं, एक्सपेरिमेंट्स कराए जा रहे हैं, उनको कॉन्सेंट्रेट करके समझो, ध्यान से समझो, ताकि जब एग्जामिनर, जो एक्सटर्नल एग्जामिनर तुम्हारे प्रैक्टिकल्स को ले तो उस टाइम पे तुम उस चीज को कर पाओ। क्योंकि तुम्हें पता है इस बार प्रैक्टिकल एग्जाम्स की और वीडियो एंड फोटोग्राफी दोनों ही होने वाली है, जो कि सीबीएसई को सेंड की जाएगी। बात समझ में आई? आगे इस न्यूज को देखते हैं। तो यहां पर देखो, आगे यहां पर डिटेल में चीजें लिखी हुई हैं, यहां पर ध्यान से रीड आउट करो बच्चों। बहुत ही इंपॉर्टेंट सिनेरियो निकल कर आ रहा है यहाँ पे कि जो बच्चे हैं उनको डरने की तो जरूरत नहीं है। देखो सबसे पहली चीज, सीबीएसई की 10वीं और 12वीं प्रायोगिक परीक्षाओं के पहले सभी स्कूलों की लैब की जांच की जाएगी। इसको लेकर सीबीएसई ने एक्सटर्नल की टीम बनाई है। एक्सटर्नल की टीम बन चुकी है। हर परीक्षा के नियुक्त एक्सटर्नल द्वारा प्रायोगिक परीक्षा में 3 से 4 दिन पहले लैब की जांच की जाएगी। मतलब अप्रोक्सीमेटली ये दिसंबर के लास्ट वीक में ये जांच की जाएगी। इस दौरान एक्सटर्नल द्वारा लैब में छात्रों के लिए सुविधा, लैब के इंस्ट्रूमेंट, प्रयोग करने के लिए उपलब्ध सामान आदि की जांच की जाएगी। मतलब जो तुम्हारा प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाला है उसमें तुम लिटरली सच में तुमसे प्रैक्टिकल्स करवाए जाएंगे। इसके बाद ही संबंधित स्कूल में 10वीं और 12वीं की परीक्षा को लिया जाएगा। प्रायोगिक परीक्षा जनवरी में निर्धारित होगी, जैसा कि हम सबको पता है। तो देखो, जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं तुम्हारे, यूटीज हो रहे हैं, टीचर के साथ बिहेवियर, टीचर जो भी लिखवा रहे हैं, जो क्लास टेस्ट ले रहे हैं, इन सब में अच्छा परफॉर्म करो। बच्चों को क्या लगता है, कई सारे टीचर्स भी यूट्यूब पर है जो बता रहे थे भाई 20 में से 18 मार्क्स आराम से टीचर दे देते हैं। इस बार ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इस बार ये 18 मार्क्स तुम्हारे इंटरनल टीचर और प्लस एक्सटर्नल टीचर दोनों के हाथ में हैं। तो इंटरनल वाला तो तुम्हें जानता है दे देगा, बट एक्सटर्नल वाला टीचर नहीं देगा। इस चीज को समझो, बात की गंभीरता को समझो गाइस, कि तुम्हें इस बार प्रैक्टिकल में भी मेहनत करना पड़ेगा। तो वो मेहनत अभी से ही स्टार्ट कर दो। जो भी पढ़ रहे हो अच्छे से प्रिपेयर करो, कोई एक्टिविटी है, कोई प्रैक्टिकल है, उसको अच्छे से प्रिपेयर करो, प्रैक्टिकल फाइल को अच्छे से लिखो, मतलब अप टू द मार्क लिखना चाहिए। Up to the mark prepare कर लो, ताकि एग्जामिनर एक्सटर्नल हो एग्जामिनर मजबूरी में तुम्हें उतने मार्क्स दे दे, उसको लगे कि भाई बच्चे ने मेहनत की है। इसके अलावा एक चीज मैं तुम्हें और सजेस्ट करना चाहूंगा कि मेरे पास कुछ बुक्स आई हैं शिवदास एंड सन्स की तरफ से, जो कि एक हाइब्रिड बुक है बच्चों। यस, ये एक तरह की हाइब्रिड बुक है। ध्यान से देखो, यहाँ पर मैथ, एसएसटी और साइंस तीनों ही मेरे पास है, बट अभी मैं फिलहाल दो दिखा रहा हूं तुम्हें। इस बुक की सबसे खास चीज पता है क्या है? इस बुक में तुम्हें क्वेश्चन बैंक की बुक है, उसके अलावा तुम्हें यहाँ पे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला मिल जाते हैं, एनसीईआरटी के जो भी एक्सरसाइज है, जो एग्जाम्पलर्स है, उनका सोल्यूशन मिल जाता है, प्लस टॉपिक वाइज या मार्क वाइज कह सकते हो वो एक्सप्लेनेशन किया गया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, यानी जो पिछले साल के क्वेश्चन आए हैं उनको मार्क वाइज और टॉपिक वाइज कैटेगराइज किया गया है, प्लस कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी इसमें डाले गए हैं। इसके अलावा सेल्फ असेसमेंट टेस्ट भी इसमें इंक्लूड किया गया है। और इन सब के बावजूद यहाँ पर लिखा हुआ है हाइब्रिड। हाइब्रिड का मतलब यह है कि इसमें हर एक क्वेश्चन, हर एक टॉपिक, हर एक चैप्टर से रिलेटेड वीडियोस भी दिए गए हैं। सपोज तुमने क्वेश्चन बैंक ओपन की, कोई क्वेश्चन को देख रहे हो, नहीं समझ में आया, बारकोड, क्यूआर कोड लिखा हुआ है, स्कैन करो, इसका वीडियो ओपन हो जाएगा एंड सिंपली तुम उसको वीडियो लेक्चर के थ्रू समझ सकते हो। सो, ये बुक आती है शिवदास एंड सन्स की तरफ से, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बहुत ही अमेजिंग बुक है एंड इसमें बहुत ही, मतलब कह सकते हो कि बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गया है वीडियोस में भी और प्लस इसमें थ्योरी में भी। तो मेक श्योर बाय करना अपने नियरेस्ट स्टोर या फिर ऑनलाइन बाय करना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे है। तो मेक श्योर जल्दी से जल्दी बाय कर लो और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को एनहेंस कर लो गाइस। बुक का नाम है Shivdas hybrid question bank class 10th।
लेटेस्ट एडिशन है, तो मेक श्योर जरूर बाय करना और प्रैक्टिकल की प्रिपरेशन भी अच्छे से कर लेना इस बुक से, वो भी प्रिपरेशन हो जाएगी क्योंकि एक्टिविटीज भी इसमें इंक्लूड की गई है गाइस। तो ऐसे ही अमेजिंग अपडेटेड सीबीएसई की ऑथेंटिक अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और बहुत ही जल्द मेरा जो दूसरा चैनल है उसके बारे में एक चीज बहुत अच्छे से समझ लो कि लगातार तुम लोगों के लिए अपडेट्स आ रहे हैं दूसरे वाले चैनल पे, जो कि नाम है उसका इनफैलिबल स्टडी। तो मेक श्योर इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। पहली बात तो इस पे तीन तरह की वीडियो आती है, एक मोटिवेशन, स्टडी टिप्स। यहाँ पर देखो आज ही मैंने स्टडी टिप्स डाली है कि नवंबर से पढ़कर कैसे 95% स्कोर किया जा सकता है। 2023 का जो बोर्ड एग्जाम है वो आज से यानी नवंबर से भी अगर तुम स्टार्ट करते हो तो कैसे 95 से ज्यादा स्कोर कर पाओगे। तो मेक श्योर इसको जरूर देखना। एंड क्लास 10th की मैथ और साइंस की लाइव क्लासेस के लिए मैंने इसी वीडियो में अपडेट दिया है, तो मेक श्योर जरूर देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मिलते हैं फिर नई वीडियो में नई अपडेट के साथ, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना ताकि सारे बच्चों को जो अपडेट है और उनके प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड वो मिल जाए। Good luck and don't forget to like, share and subscribe.